हेलो दोस्तों, WsCube Tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों आज हम लोग यहां पर बात कर रहे हैं अपने क्लास 8 के अकॉर्डिंग अपने Chapter-1 को। दोस्तों जो Chapter-1 आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ये जो चैप्टर है अपने पास वो है अपने पास Computer Networking को लेकर के। कंप्यूटर के नेटवर्क्स, आई थिंक दोस्तों आप लोग इस वर्ड को बहुत अच्छे से समझते हैं। नेटवर्क का मतलब क्या होता है, जब दो या दो से ज्यादा कंप्यूटर्स को हम लोग आपस में कनेक्ट करते हैं। जैसे दोस्तों आप अच्छे से जानते हैं कि अगर मैं अपने मोबाइल का कुछ डेटा आपको सेंड करना चाहता हूं थ्रू कोई सॉफ्टवेयर, जैसे कुछ सॉफ्टवेयर आप लोग जानते हैं वाईफाई के थ्रू दोस्तों मैं अगर आपको कुछ डेटा सेंड करना चाहता हूं तो वो अपने पास एक नेटवर्क होगा। दोस्तों अभी आप जो ये वीडियो देख रहे हैं ये भी एक नेटवर्क के वजह से ही आप देख रहे हैं। तो ये जो नेटवर्क है दोस्तों वो आपके पास कहलाता है इंटरनेट, जो अभी आप यूज कर रहे हैं। इसी टाइप से आप लोग बिना इंटरनेट के भी दोस्तों कई बार अपनी फाइल को शेयर कर सकते हैं। जैसे आपके मोबाइल में कोई फाइल पड़ी है और उस फाइल को आप चाहते हैं अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करना, ताकि आप उस फाइल को अपने कंप्यूटर में स्टोर कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने मोबाइल के साथ एक केबल जो आती है, जैसे ओटीजी केबल जिसको हम लोग कहते हैं, उसको अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करना होगा और फिर आप अपनी फाइल्स जो है वो आपस में शेयर कर सकते हैं। अपने मोबाइल की फाइल को आप कंप्यूटर में डाल सकते हैं या कंप्यूटर की फाइल को आप अपने मोबाइल में स्टोर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपके पास एक टाइप का नेटवर्क है जिसको हम लोग बोलते हैं पर्सनल एरिया नेटवर्क। नेटवर्क के बहुत सारे टाइप होते हैं जो हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों नेटवर्क क्या होता है, नेटवर्क के टाइप क्या होते हैं, इस तरीके से बहुत सारे टॉपिक हम लोग इस पर्टिकुलर वीडियो में और इस चैप्टर में आज डिस्कस करने वाले हैं। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको आज यहाँ बता देता हूं कि हम लोग यहाँ पर जो डिस्कस करेंगे वो अपना आखिर एजेंडा क्या रहेगा। दोस्तों आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं यहाँ पर नेटवर्किंग को लेकर के, आखिर नेटवर्किंग क्या होता है, नेटवर्किंग के दोस्तों आपके पास एडवांटेज क्या होते हैं, तो नेटवर्किंग क्या है, नेटवर्किंग के एडवांटेज क्या है। नेटवर्क बनाने के लिए दोस्तों आपको कुछ हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट रहती है, कुछ कंप्यूटर के कंपोनेंट्स, कुछ नेटवर्क के कंपोनेंट्स की आपको जरूरत होती है। आप वो भी खरीदते हैं अगर आप अपना एक नेटवर्क बनाना चाहते हैं। जैसे अगर आप अपने मोबाइल और कंप्यूटर को कनेक्ट करना चाहते हैं दोस्तों, वायर्ड कनेक्टिविटी अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जैसे एक ओटीजी केबल खरीदनी पड़ती है। ऐसी अगर अपन बड़े लेवल पे बात करेंगे दोस्तों तो अभी हम लोगों को यहाँ पर बहुत सारे नेटवर्क की रिक्वायरमेंट हो सकती है। कौन कौन से ऐसे आपके पास हार्डवेयर होते हैं एक नेटवर्क बनाने के लिए जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे अभी आगे चलते हुए। इसी टाइप से हम लोग बात करेंगे टाइप्स ऑफ नेटवर्क को लेकर के, आखिर नेटवर्क के टाइप्स क्या-क्या होते हैं।
जैसे मैं अभी आपसे कह ही रहा था कि एक टाइप होता है पर्सनल एरिया नेटवर्क। ऐसे ही दोस्तों आपके पास होता है लोकल एरिया नेटवर्क, या फिर आपके पास में होता है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, या फिर आपके पास होता है वाइड एरिया नेटवर्क। तो नेटवर्क के बहुत सारे टाइप होते हैं, इन सभी को हम लोग अभी आगे चलते हुए डिस्कस करेंगे। इसी टाइप से दोस्तों आपके पास जो आपका नेटवर्क है उसका एक आर्किटेक्चर होता है। तो बेसिकली नेटवर्क आर्किटेक्चर का मतलब होता है कि आपका जो कंप्यूटर का जो नेटवर्क बना है वो नेटवर्क किस बेस पर बना है, वो दो अलग-अलग तरीके से होते हैं। जैसे आपके पास एक होता है जिसको हम लोग कहते हैं क्लाइंट सर्वर और दूसरा आप कहते हैं पीयर टू पीयर। तो कौन सा आपके पास आर्किटेक्चर है, दो जो आर्किटेक्चर है इनको भी हम लोग आगे चलते हुए अभी समझने वाले हैं। और ऐसे ही लास्ट में हम लोग यहाँ बात करेंगे अपने नेटवर्क की सिक्योरिटी को लेकर के कि आखिर आखिर हम जो नेटवर्क बना रहे हैं उसको कैसे हम लोग सिक्योर कर सकें, हम अपने डेटा को कैसे सिक्योर कर सकें। ये सारे टॉपिक्स दोस्तों अब हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ बात करते हैं नेटवर्किंग को लेकर के। दोस्तों आप लोग यहाँ पर एक इमेज देख पा रहे होंगे, इसमें मेरे पास कुछ कंप्यूटर है। सपोज ये मेरे पास कंप्यूटर ए है, ये मेरे पास कंप्यूटर बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है और ये अपने पास एफ। इस टाइप से और भी अपने पास कुछ कंप्यूटर है। दोस्तों वो सारे कंप्यूटर आपस में कनेक्टेड हैं, एक टाइप का नेटवर्क यहाँ पर बना हुआ है। अब ये जो है वो सारे शायद इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड है या किसी और तरीके से भी ये कनेक्ट हो सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर बात करें आखिर नेटवर्क का मतलब क्या होता है। दोस्तों जब कभी भी आपके पास दो कंप्यूटर, जैसे ये कंप्यूटर है और ये जो दूसरा कंप्यूटर है, जब दो या दो से ज्यादा कंप्यूटर को दोस्तों आप लोग जब कनेक्ट करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नेटवर्क। अब जरूरी नहीं है कि दो आपके पास में कंप्यूटर ही हो, आपके पास में एक मोबाइल और एक कंप्यूटर भी हो सकता है, दो मोबाइल भी हो सकते हैं। इस टाइप से दोस्तों आपके पास में आपका कंप्यूटर और आपका प्रिंटर भी हो सकता है। तो हम लोग यहाँ पर ये बात कर सकते हैं कि यहाँ नेटवर्क का मतलब होता है दो या दो से ज्यादा डिवाइस का कनेक्शन। दोस्तों इन दिनों में आप देखते हैं आपके घर पे अगर एसी है तो एसी जो है आजकल आपको वाईफाई अनेबल्ड मिल रही है, आप उसको इजीली दोस्तों एलेक्सा के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। इसी टाइप से आजकल की जो आप बल्ब वगैरह देख रहे हैं वो भी आप जानते होंगे आजकल वाईफाई कनेक्टेड है, आप उनको डायरेक्ट एलेक्सा के थ्रू अपने मोबाइल के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। आप जो भी इंस्ट्रक्शंस देंगे वो इंस्ट्रक्शन जो भी आपके वो फॉलो हो जाते हैं। तो मैं आपको बस यहाँ पर ये कहने वाला हूं कि आजकल जो एसी है या और भी जो दूसरे डिवाइसेस है, सिर्फ कंप्यूटर में ही नहीं, आजकल दोस्तों आजकल हर टाइप के डिवाइसेस में हम लोग जो है वो नेटवर्क कनेक्ट कर सकते हैं।
इवन की दोस्तों आपका मोबाइल और आपकी जो रिस्ट वॉच है, अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है और आपके पास एक स्मार्ट वॉच है तो दोस्तों वो भी आपस में कनेक्ट होते हैं। ये भी अपने आप में एक टाइप का नेटवर्क है। तो नेटवर्क बेसिकली आपके पास आज के टाइम पर केवल दो कंप्यूटर नहीं हो सकते, क्योंकि हम लोग दोस्तों यहाँ पर कंप्यूटर पढ़ रहे हैं तो हम हर बार यहाँ पर कंप्यूटर वर्ड को यूज करने वाले हैं। अदरवाइज आप चाहें तो यहाँ नेटवर्क, नेटवर्क के साथ आप यहाँ पर कंप्यूटर या दूसरे डिवाइसेस को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली नेटवर्क क्या हो गया दोस्तों, दो या दो से ज्यादा computers, when two और more than two computers are connected each with each other, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे यहाँ, नेटवर्क। तो हम लोग देखते हैं दोस्तों नेटवर्क की आपके पास डेफिनेशन क्या हो गई। A computer network can be defined as a group of computers and other peripheral devices. Other peripheral devices का मतलब क्या होता है? पेरिफेरल डिवाइसेस वो डिवाइसेस होते हैं जो हम अपने नेटवर्क के साथ कनेक्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों मैं प्रिंटर को कनेक्ट करना चाहता हूं, मेरे पास जैसे ये तीन कंप्यूटर थे और दोस्तों मेरे पास यहाँ पर एक और प्रिंटर भी है, तो दोस्तों मैं इस प्रिंटर को भी इस कंप्यूटर के साथ, इस नेटवर्क के साथ कनेक्ट करना चाहता हूं। अब ये कंप्यूटर भी इस प्रिंटर को यूज कर सकता है, ये, ये वाला कंप्यूटर भी इसको प्रिंट कर सकता है और ये वाला कंप्यूटर भी इस प्रिंटर से प्रिंट कर सकता है। तो आप यहाँ पर जो है वो पेरिफेरल डिवाइसेस को यूज करते हैं दैट आर लिंक्ड टुगेदर, वो आपस में ज्वाइन होते हैं for the purpose of sharing. अच्छा, एक नेटवर्क का आपके पास में एक पर्पस होता है। पर्पस क्या होता है कि हम लोग अपने डेटा को इजीली शेयर कर सकते हैं और रिसोर्सेज को हम लोग यूज कर सकते हैं। देखिए दो सबसे इंपॉर्टेंट कारण होते हैं, बाकी तो है ही है। हम डेटा को इजीली शेयर कर सकते हैं, इसके लिए हम नेटवर्क बनाते हैं, या फिर दोस्तों हम लोग चाहते हैं हार्डवेयर रिसोर्सेज को शेयर करना। जैसे मेरे इस ऑर्गेनाइजेशन में दोस्तों तीन कंप्यूटर थे और इन तीनों को दोस्तों प्रिंट करने की जरूरत होती है, तो मुझे तीन अलग-अलग प्रिंटर खरीदने की जरूरत नहीं है, एक प्रिंटर से भी काम हो जाएगा। एज्यूम करिए दोस्तों एक प्रिंटर अगर 15,000 का होता है तो अब हमारे पास हमें केवल एक प्रिंटर की रिक्वायरमेंट ही होगी, हमें दो एक्स्ट्रा खरीदने की जरूरत नहीं होगी। अगर हमारे एक नेटवर्क में दोस्तों 10 कंप्यूटर हैं तो 10 के लिए अलग-अलग प्रिंटर की रिक्वायरमेंट नहीं है। इससे क्या होगा, हमारा कॉस्ट बचेगा। ठीक है, तो वो तो खैर एडवांटेज है, हम अभी आगे डिस्कस भी करेंगे। बट हम लोग यहाँ कह सकते हैं एक रीजन क्या होता है नेटवर्क का, जिसके थ्रू हम लोग अपने डेटा को इजीली शेयर कर सकते हैं, और दूसरा आपके पास क्या होता है कि इसके थ्रू हम लोग जो है वो आपके जो भी पेरिफेरल डिवाइसेस है आप उनको यूज कर सकते हैं। तो पर्पस क्या हो गया दोस्तों, sharing data and hardware resources को आप किस किस को यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं, किन किन को दोस्तों आप लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं, मैं फिर से बता देता हूं। एक तो हो गया आपके पास डेटा और दूसरा आपके पास हो गया आपके हार्डवेयर के रिसोर्सेज, जैसे कि इस एग्जांपल में अपन ने देखा था प्रिंटर। ठीक है, आई थिंक ये क्लियर है नेटवर्क आपको। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों एडवांटेज क्या होते हैं आपके पास नेटवर्किंग के। तो नेटवर्किंग के एडवांटेज अगर हम लोग देखें तो एक एग्जांपल दोस्तों आप देख सकते हैं इस इमेज पे आपको दिख रहा होगा।
मेरे पास एक प्रिंटर है, मैं वाईफाई कनेक्टिविटी के थ्रू प्रिंट देना चाहता हूं, दे सकते हैं। इस तरीके से और भी अपने पास दोस्तों कुछ कंप्यूटर्स हो सकते हैं, वो भी प्रिंट देना चाहते हैं, इसको इजीली प्रिंट दे सकते हैं। बहुत सारे आपके पास जो है यहाँ पर एडवांटेज जो है वो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों अगर हम बात करें नेटवर्किंग इन कंप्यूटर ब्रिंग्स, आपके पास क्या है, एक तो एफिशिएंसी, दूसरा इकोनॉमी एंड इफेक्टिवनेस, ये तीन चीजें आपके लेकर के आती है एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। ठीक है, कुछ एडवांटेज है जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। जैसे दोस्तों एक है आपके पास कि efficient use of storage media, आप यहां पर जो है वो एक स्टोरेज मीडिया को यूज कर सकते हैं एफिशिएंट तरीके से, efficient use of storage media. Next है दोस्तों कि आपकी जो इंफॉर्मेशन है आप उसको सेव रख सकते हैं, तो प्रिजर्विंग इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट है आपके पास वो है रिडक्शन इन हार्डवेयर कॉस्ट, तो आपके पास जो यहाँ पर हार्डवेयर कॉस्ट है आप उसको यहाँ पर रिड्यूस कर सकते हैं। जैसा कि मैं आपको कह भी रहा था कि अगर आपके पास तीन कंप्यूटर हैं, आपको एक ही प्रिंटर से काम चल सकता है। इसी टाइप से दोस्तों यहाँ कह सकते हैं कि आपके पास ये एफिशिएंसी है, ठीक है, एफिशिएंसी है आपके पास। रिडंडेंसी को भी ये मैनेज करता है, रिडंडेंसी मतलब डुप्लीकेसी, तो नेटवर्क के थ्रू आप डुप्लीकेसी को भी मैनेज कर सकते हैं। इसी टाइप से हम लोग नेक्स्ट कह सकते हैं कि क्विकेस्ट डॉक्यूमेंट डिलीवरी, तो आप अपने डॉक्यूमेंट को फास्ट जो है किसी तक पहुंचा सकते हैं विद इन अ सेकेंड्स। दोस्तों दुनिया के किसी भी कॉर्नर में आप अपनी फाइल को शेयर कर सकते हैं। आई थिंक कुछ कॉमन आप यहां पर जो है वो एडवांटेज देख रहे हैं। इन एडवांटेज को दोस्तों एक एक करके मैं आपको फिर से समझाने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले हम लोग दोस्तों यहां पर जिस पॉइंट को यूज कर रहे हैं वो है आपके पास efficient use of storage media. Storage media का मतलब क्या हो गया दोस्तों, आपके पास एक हार्ड डिस्क है सपोज, एक टाइप का स्टोरेज है, आप अपनी फाइल सीधे वहीं स्टोर कीजिए। देखिए आप लोग दोस्तों इंटरनेट को यूज करते हैं, आप अपने मोबाइल से जब फोटो क्लिक करते हैं तो आप उस फोटो को अपने गूगल फोटोज पे अपलोड कर देते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट डेटा होता है तो हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, उसको अपने गूगल ड्राइव पर स्टोर कर देते हैं, या जो भी आपके पास में स्टोरेज है, जो भी आपके पास में क्लाउड स्टोरेज है, आप अपनी फाइल को वहां पर स्टोर करते हैं, चाहे आई क्लाउड हो या और भी कोई। ठीक है, यहां पर हम लोग एक एग्जांपल देख सकते हैं दोस्तों कि ये जो कंप्यूटर है वो अपनी फाइल को स्टोर कर रहा है सर्वर पे, इसी तरीके से ये भी कंप्यूटर फाइल को स्टोर कर रहा है सर्वर पे, इसी टाइप से ये भी कंप्यूटर दोस्तों अपनी फाइल को सेव कर रहा है सर्वर पे, ऐसे ही ये भी सेव कर रहा है और ऐसे ही ये भी सेव कर रहा है। तो ये सारे कंप्यूटर जो हैं वो दुनिया के अलग-अलग कॉर्नर में है और वो सारे के सारे लोग अपनी फाइल्स को, अपने डेटा को यहाँ पर सेव कर रहे हैं सर्वर पे।
आप लोग Facebook चलाते हैं, आप जब अपनी प्रोफाइल पिक जब चेंज करते हैं, आप जब कभी भी किसी को मैसेज पोस्ट करते हैं, आप Instagram को दोस्तों जब यूज करते हैं तो आप अच्छे से जानते हैं कि वो फाइल्स, वो फोटोज ऑलरेडी आपके मोबाइल में पड़ी थी, तो अभी तक तो वो किसी को नहीं दिख रही थी। अब वो दिखेगी कब? जब आप उसको अपने सर्वर के ऊपर भेजेंगे, जैसे Instagram के सर्वर पे भेजा है आपने या आपने Facebook के सर्वर पे सेंड किया है, आपने अपनी फाइल को अपलोड किया है, तो उसको कोई भी देख सकता है, उसको यूज कर सकता है, लेकिन आपने उसको परमिशन दी है तब। तो यहां पर यही हम लोग बात कर रहे हैं कि it is better to store, ठीक है, it is better to store a shareable application, ठीक है, क्या है, store a shareable application data on a network drive, ठीक है, then to store a copy of the application on each user's storage devices. It is better to have one large hard disk in the server than to have small hard disk in different computer. देखिए यहाँ पर अगर आपको कोई सॉफ्टवेयर स्टोर करना है आपको या फिर कोई फाइल्स स्टोर करनी है, तो आपको हर अलग-अलग कंप्यूटर के लिए अलग-अलग हार्ड डिस्क की रिक्वायरमेंट पड़ती है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, एक पर्टिकुलर एक बड़ी डिस्क आप यूज कर ले, एक बड़ा आप सर्वर या कह सकते हैं एक बड़ा स्टोरेज ले सकते हैं जिसे सभी की फाइल उसी में स्टोर हो, ठीक है। इसी तरीके से जैसे ये आपको शायद समझ में आया होगा, जिसमें हमने क्या बात करी है कि आपकी जो फाइल्स हैं, आपका जो डेटा है, वो सब आप एक पर्टिकुलर कंप्यूटर सिस्टम पे स्टोर कर लें। इसके लिए हमें हर कंप्यूटर के लिए अलग-अलग स्टोरेज या हार्ड डिस्क खरीदने की जरूरत नहीं पड़ती है। इसी तरीके से नेक्स्ट अपने पास जो यहाँ पर एडवांटेज है वो आपके पास है प्रिजर्विंग इंफॉर्मेशन। आपकी इंफॉर्मेशन को दोस्तों ये सेव करके रखता है, क्योंकि हम हमारी फाइल्स को स्टोर कहाँ करते हैं दोस्तों, सर्वर पे स्टोर करते हैं। अगर वो फाइल आपके कंप्यूटर से डिलीट हो भी गई, कोई इशू नहीं, वो फाइल अपने पास पड़ी है। जैसे दोस्तों मैंने अपनी एक फेवरेट जो पिक्चर है वो मतलब मेरी जो फोटोज है जो मुझे बहुत पसंद है, वो फोटो दोस्तों मैंने Facebook पे अपलोड कर दी या Instagram पे अपलोड कर दी, और गलती से अगर वो फाइल दोस्तों मेरे मोबाइल से या वो जो फोटो है वो मेरे मोबाइल से डिलीट भी हो जाती है तो कोई इशू नहीं है, मैं इसको फिर से ले सकता हूँ इंटरनेट के थ्रू, वापस उसका बैकअप ले सकता हूँ। तो इसका मतलब मेरी फाइल जो है वो अभी सेव पड़ी है। इसी टाइप से अगर आप एक नेटवर्क पे दोस्तों अपने डेटा को स्टोर करते हैं सेंट्रलाइज सिस्टम पे, तो आपकी जो फाइल है वो ऑलरेडी वहां पर सेव पड़ी है, आपका डेटा एकदम सेफ पड़ा रहता है। ये भी आपका एक एडवांटेज होता है। It is difficult to maintain regular backup on a number of stand alone computers. ये अपने लिए बहुत टफ रहता है बार बार उसका बैकअप लेकर के रखना। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, when you keep backups on a central location you have one place to look for the lost information. तो आपकी जो फाइल है वो एक पर्टिकुलर सिस्टम पे पड़ी है, आप उस फाइल को वहां से भी जो है वो रिट्रीव कर सकते हैं, आप उसको फिर से रिस्टोर कर सकते हैं, आपकी फाइल सेफ पड़ी है। कहने का मतलब है जब अगर आप नेटवर्क को यूज करते हैं तो आप अपनी फाइल को उस नेटवर्क पे, आप अपने सर्वर पे अपनी फाइल को जब अपलोड कर देते हैं तो आप इस फाइल को हमेशा के लिए यूज कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल या कंप्यूटर से वो फाइल डिलीट भी हो गई है तो आप उसको इजीली उसका बैकअप ले सकते हैं। इसी टाइप से नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो आपके पास आएगा रिडक्शन इन हार्डवेयर कॉस्ट। तो जैसा कि मैं आपसे कह रहा था कि अगर आपके पास में दोस्तों कुछ कंप्यूटर्स हैं, एक कंप्यूटर ये रहा, एक कंप्यूटर ये रहा, एक कंप्यूटर ये रहा, और उसके बाद अगर आप चाहते हैं यहाँ पर एक और प्रिंटर यूज करना, दोस्तों आपके पास ये रहा आपका प्रिंटर, मैं चाहता हूं ये भी इसको कनेक्ट कर ले, मैं चाहता हूं ये भी इसको कनेक्ट कर ले, मैं चाहता हूं ये भी इसको कनेक्ट कर ले, तो बेनिफिट क्या हो गया, आपकी हार्डवेयर कॉस्ट कम हो गई है, है ना। तो इसका मतलब है नेटवर्क जो है उसका एक एडवांटेज होता है कि वो आपके हार्डवेयर कॉस्ट को रिडक्ट करता है, रिड्यूस करता है, ठीक है। तो अपने पास क्या हो गया यहाँ पर, reduction in hardware cost. In a network the hardware devices which are not used very often, ठीक है, like modems, printers, scanner, CD या CD writers etcetera can be shared. ज्यादा यूज नहीं आता है, कभी कभी यूज आता है, सबके लिए क्यों खरीदे, एक ही खरीद लो और उसको आप शेयरेबल मोड पे डाल दीजिए ताकि उसको सभी लोग यूज कर सकेंगे। इससे क्या होगा, आपका हार्डवेयर का जो कॉस्ट है वो आपका कम हो जाएगा। इसी टाइप से नेक्स्ट अगर अपन देखें वो आएगा आपके पास एफिशिएंसी। एफिशिएंसी का मतलब क्या हो गया, in in a network the deletion, modification और अपग्रेडेशन ऑफ द सॉफ्टवेयर या data is to be done at a single point only. तो अगर आपका जो डेटा है दोस्तों आपने एक जगह से ही, क्योंकि आप पर्टिकुलर कंप्यूटर सिस्टम को यूज कर रहे हैं, एक नेटवर्क को कर रहे हैं, एक ही फाइल है दोस्तों, उसको मैं अपडेट करना चाह रहा हूं, या अगर फाइल ये दोस्तों मैंने शेयर कर रखी है अपने कलीग्स के साथ, उनको भी कहा है इसी फाइल में आपको अपडेट करना है, तो कितना बढ़िया हो चुका है। अदरवाइज क्या होता है, सभी लोग अपनी अपनी अलग अलग फाइल बनाते और फिर दोस्तों मुझे उन फाइल्स को वापस कंपाइल करना पड़ता और उसमें डेटा की डुप्लीकेसी भी हो सकती थी। तो ये एक एफिशिएंसी है। एफिशिएंसी का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर हम लोग जो है मतलब this brings more efficiency and effectiveness into working system. तो अब आप यहाँ पर सेंट्रलाइज्ड काम कर रहे हैं, एक सिंगल पॉइंट से ही या एक उसी फाइल के ऊपर ही दोस्तों हम लोग अपडेट कर रहे हैं या मॉडिफिकेशन कर रहे हैं या डिलीशन कर रहे हैं या और भी कुछ इंसर्शन कर रहे हैं, तो सब एक ही पॉइंट से हो रहा है। तो यहां हम लोग कह सकते हैं ये भी हमारे पास एक एडवांटेज है।
इसी टाइप से नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो वो आता है रिडंडेंसी। रिडंडेंसी का मतलब होता है दोस्तों डुप्लीकेसी। आपकी जो फाइल है, अगर अपन नेटवर्क के थ्रू बात करें तो दोस्तों आपके पास जो डेटा आएगा वो एक ही डेटा आएगा, कहीं से भी आया, कोई भी आपको डेटा सेंड करा, फाइनली आपका एक ही डेटा आ रहा है। अगर दोस्तों हम नेटवर्क यूज नहीं करें, एक फाइल है सपोज मेरे पास, मैं उस फाइल को अपने कंप्यूटर में कॉपी करता हूं, फिर दूसरी बार और कॉपी करता हूं, फिर तीसरी बार और कॉपी करता हूं, बार बार दोस्तों मैं कहीं कंप्यूटर से ले लेकर आता हूं, अपने कंप्यूटर में बार बार कॉपी करता हूं, उससे क्या होगा, एक ही फाइल बार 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 मेरे पास बनती जाएगी। सपोज मेरे पास एक कोई पर्सन बैठा है, जैसे मैं एडिटिंग भी करता हूं दोस्तों, यहाँ पर जब कभी भी एडिटिंग का मतलब जब ये पीपीटी वगैरह जब मैं क्रिएट करता हूं, उसमें कुछ इंफॉर्मेशन ऐड करता हूं, कुछ इमेजेस ऐड करता हूं, तो ऐसा हो सकता है कि मेरे पास में कोई पर्सन बैठा हो, मैं उनको कहता हूं कि थोड़ा सा काम आप मुझे करके दे दो, वो फाइन शायद जो है उसमें कुछ आ, आ, कुछ कंटेंट टाइप करके या इमेजेस इंसर्ट करके मुझे देते हैं, मुझे मैं उसमें कुछ काम कर रहा था, सपोज उसके अंदर मुझे फिर से कुछ चेंजेस करना था, तो उन पर्सन ने फिर से चेंज करी और वो मुझे वापस एक पेन ड्राइव में फाइल देते हैं, अगर मेरे पास नेटवर्क नहीं है तो। तो उस सिचुएशन में क्या होगा दोस्तों, बार बार मेरे पास एक ही नाम की फाइल की डुप्लीकेसी बढ़ती जाएगी और लास्ट में मैं खुद ही कंफ्यूज हो जाऊंगा। तो इससे इससे अच्छा ये है कि मैं क्या करूं, अपनी फाइल सेंट्रलाइज रखूं, उसी फाइल को मैं भी यूज कर सकता हूं, उसी फाइल को कोई दूसरा पर्सन भी यूज कर सकता है, उसी फाइल में हम लोग सारा मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं। तो ये भी एक बढ़िया है जिससे आपकी डुप्लीकेसी नहीं होगी फाइल की, डेटा की, ठीक है। तो our network reduce the need of hard copies of all documents. यहाँ हम लोग हार्ड कॉपी यानी कि प्रिंटेड फॉर्म में भी बात कर सकते हैं of all document by sharing the soft copy of the file over the network, ठीक है। हार्ड कॉपी जब हम लोग किसी को देंगे तो उसमें दोस्तों डुप्लीकेसी के चांसेस है, इससे अच्छा सॉफ्ट कॉपी आप अवेलेबल करवा दो। The need to share paper copies of reports और any other information can be eliminated और यहाँ कह सकते हैं कि ग्रेटली रिड्यूस। तो यहाँ हम लोग कह सकते हैं कि सबसे बेस्ट तरीका क्या है, नेटवर्क यूज कर लो, सॉफ्ट कॉपी शेयर कर दो, उसी फाइल को आप यूज करिए। चलिए इसी टाइप से नेक्स्ट अपने पास जो है वो है क्विकेस्ट डॉक्यूमेंट डिलीवरी। तो अगर मैं दोस्तों एक फाइल जो है वो प्रिंट करता हूं, या मैं मान के चलता हूं मेरा जो एक ऑफिस है वो एक जगह और भी कहीं है, सपोज इसके अलावा कहीं और भी है, यहां से दोस्तों अगर मुझे फाइल वहां शेयर करनी है सपोज, या कोई वीडियो अगर एडिट करवाने के लिए मैं इधर से किसी और जगह भेजता हूं, जैसे कि आ, मैं आपको ये बता देता हूं कि हमारा जो एक और स्टूडियो भी है कहीं और, ठीक है, मैं यहां से अगर दोस्तों फाइल वहां भेजता हूं एडिट करवाने के लिए, तो इसका मतलब ये है कि एक तरीका तो क्या हो गया कि मैं पेन ड्राइव में फाइल ले जाऊं, वहां जाकर के दे के आऊं, तो दोस्तों एक फाइल वहां जब शेयर करूंगा उसमें टाइम ज्यादा लग जाएगा। इससे अच्छा मैं नेटवर्क के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू अपनी फाइल को वहां सीधे भेज सकता हूं। तो इससे आपके पास क्या होगा, आपकी जो डॉक्यूमेंट डिलीवरी है वो भी क्विकेस्ट हो जाएगी, फास्टेस्ट हो जाएगी। तो Networking provides a facility to instantly deliver soft copies from one computer to other computers throughout the world. तो आप एक मोबाइल से या कंप्यूटर से आपका डेटा इजीली कहीं पर आप शेयर कर सकते हैं और फास्टेस्ट तरीके से आप शेयर कर सकते हैं। इसी टाइप से नेक्स्ट अब हम लोग जो डिस्कस करेंगे दोस्तों वो आपके पास है नेटवर्किंग कंपोनेंट्स। नेटवर्किंग कंपोनेंट्स क्या होते हैं, पहले आप इमेज देख सकते हैं दोस्तों। कुछ नाम है जैसे कि एनआईसी नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, एक नाम है हब, इसी टाइप से एक नाम है रिपीटर, एक नाम है आपके पास स्विच, एक नाम है ब्रिज, एक नाम है राउटर, या ऐसे और भी आप दोस्तों कुछ नाम देख सकते हैं। बेसिकली दोस्तों ये सारे जो डिवाइसेस हैं, ये डिवाइसेस क्या काम करते हैं, इन डिवाइसेस को दोस्तों यूज करते हुए हम लोग अपना एक नेटवर्क बना सकते हैं। मेरे ऑर्गेनाइजेशन में, मेरे ऑफिस में दोस्तों 10 कंप्यूटर हैं, 10 कंप्यूटर्स हैं। मैं चाहता हूं उन कंप्यूटर्स को आपस में मैं कनेक्ट करूं, तो उनको कनेक्ट करने के लिए मेरे पास कुछ हार्डवेयर की मुझे रिक्वायरमेंट होगी। या तो मैं यूज करूंगा दोस्तों यहां पर हब, या फिर मैं यूज करूंगा स्विच, या फिर शायद कुछ और भी मुझे यूज करने पड़ सकते हैं। बट कुछ बेसिक नाम जो है वो आप देख सकते हैं। जो आपके पास है नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, जिसको हम लोग दोस्तों एनआईसी भी बोलते हैं। एनआईसी कार्ड है आपके पास, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, जो ये रहा आपके पास। एक होता है दोस्तों नेटवर्किंग केबल। केबल्स का मतलब है, मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूं, जो वायर होते हैं, जैसे ये इधर से एक वायर इधर जा रहा है, एक वायर इधर जा रहा है, एक वायर दोस्तों इधर जा रहा है, एक वायर इधर जा रहा है, तो ये वायर है आपके पास में। अब वायर जो है वो आपके पास अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं। अपने syllabus में यहाँ पर केवल एक कॉमन यानी कि एक बेसिक जो नेटवर्क बनाते हैं उसके लिए यूज किया गया है, जिसको हम लोग यहाँ ट्विस्टेड पेयर केबल कहेंगे। इसके अलावा भी दो और आपके पास होती है जिसको आगे हम लोग अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों आपके पास जो है वो एक एनआईसी हो सकता है, नेटवर्किंग केबल्स हो सकती हैं, आपके पास में हब हो सकता है, स्विच हो सकता है, राउटर है, रिपीटर है, गेटवे है, बहुत सारे आपके पास अलग-अलग टाइप के यहाँ पर डिवाइसेस हो सकते हैं। ठीक है, इसी तरीके से अब हम लोग इन सभी डिवाइसेस को एक-एक करके डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपके पास है नेटवर्क कार्ड या नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, इसको एनआईसी हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं। एक टाइप की ऐसी चिप होती है जो हम लोग अपने कंप्यूटर के मदरबोर्ड में लगाते हैं। दोस्तों ये जो चिप जो है कई बार आप देखते हैं आपके कंप्यूटर में इनबिल्ट मदरबोर्ड में पहले से लगी हुई आती है। इस टाइप से एक स्लॉट होता है और हम लोग अपने कंप्यूटर के पीछे की तरफ अपने लैपटॉप में या अपने कंप्यूटर में एक स्लॉट होता है जहां हम लोग अपने इथरनेट की या इंटरनेट की केबल को कनेक्ट करते हैं। तो हम लोग केबल इसमें कनेक्ट करते हैं। तो ये जो कार्ड है दोस्तों वो अंदर मदरबोर्ड के अंदर अटैच्ड होता है।
आजकल के जो दोस्तों मदरबोर्ड है या आजकल के जो नए कंप्यूटर्स हैं उनमें ये बाय डिफॉल्ट इनबिल्ट आता है। अगर किसी कंप्यूटर में नहीं है तो फिर दोस्तों हमें इसको खरीदना होगा और हमें अपने कंप्यूटर में मदरबोर्ड में उसको अटैच करना होगा ताकि हम लोग अपने कंप्यूटर में एक नेटवर्क बना सकें या इंटरनेट को यूज कर सकें। तो नेटवर्क कार्ड क्या हो गया? A network card is used to physically attach a computer. याद रखिएगा वायरलेस नहीं, वायर्ड। फिजिकली का मतलब क्या हो गया, आपके पास यहां पर हम लोग यूज कर रहे हैं वायर को, ठीक है। तो physically attached a computer to a network so that it can participate in network communication. Ethernet network card is the most commonly used network card, ठीक है, सबसे ज्यादा यूज ये आता है। Currently most computer motherboard come with the inbuilt network card. तो ठीक है, तो मदरबोर्ड के अंदर ये क्या आता है, आजकल आपके पास इनबिल्ट पहले से ही अटैच्ड आता है। बस सिंपल सा है, ये एक स्लॉट होता है जिसके अंदर हम लोग अपनी केबल को कनेक्ट करते हैं आर जे फोर्टी फाइव को। किसको करते हैं दोस्तों? R J forty five, registered jack forty five, ये इंपॉर्टेंट है, आर जे फोर्टी फाइव। ये वो केबल होगी जो हम लोग यहाँ कनेक्ट करेंगे। उसके आगे एक कनेक्टर लगा आता है, रजिस्टर्ड जैक, एक कनेक्टर है व्हाइट कलर का, मैं अभी आपको आगे दिखाने वाला हूं। उस कनेक्टर को हम लोग यहाँ कनेक्ट करते हैं। बेसिक सी चीजें हैं दोस्तों, आई थिंक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर दोस्तों आपको कहीं कोई इशू हो तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए यहां आप एक केबल देख सकते हैं दोस्तों, ये जो केबल है आपके पास, इस केबल को अपन कहते हैं ट्विस्टेड पेयर केबल। इस केबल के दोनों साइड में दोस्तों अपन यहां देख सकते हैं एक कनेक्टर लगा हुआ है। इस कनेक्टर को अपन कहते हैं आर जे फोर्टी फाइव, यानी कि रजिस्टर्ड जैक। अपन इसकी फुल फॉर्म अगर देखेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, रजिस्टर्ड जैक, ठीक है, रजिस्टर्ड जैक 45 एक स्टैंडर्ड है इस केबल का। आगे जो अपन कनेक्टर देख रहे हैं, इस कनेक्टर का एक नाम है, क्या नाम है दोस्तों, आर जे फोर्टी फाइव। और ये जो केबल देख रहे हैं आप, ये कहलाती है ट्विस्टेड पेयर केबल। आपने देखा होगा आपकी स्कूल्स में भी आपने देखा होगा इस टाइप की केबल्स, कभी आपने अगर कंप्यूटर लैब वगैरह आप जाते हैं तो आपने शायद वहां ऑब्जर्व किया भी होगा। अलग अलग कलर की आ सकती है, ब्लू कलर में भी आती है और ये आपके पास ग्रे कलर की भी हो सकती है। दोस्तों नेटवर्किंग केबल की बात करें तो मॉडर्न इथरनेट नेटवर्क, इथरनेट का मतलब हो जाता है दोस्तों आपके पास में एक लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, आप कह सकते हैं इथरनेट का मतलब सिंपल लैंग्वेज में कहूं तो एक लोकल एरिया नेटवर्क। आप अपना एक नेटवर्क बनाना चाह रहे हैं, एक इथरनेट कनेक्शन बनाना चाह रहे हैं, एक इथरनेट नेटवर्क बनाना चाह रहे हैं, तो लिखा है modern ethernet network use twisted pair cable connecting eight wires. इसके अंदर जो है वो दोस्तों कुल मिला के आठ अलग अलग वायर होते हैं। These wire are arranged in a special order and an RJ45 connector similar in design but bigger than the connectors used with, used with the telephone wire. तो ये जो वायर है ये आप यूज करते हैं, ठीक है, अपने उसमें RJ45 कनेक्टर को अपन किसमें अटैच करते हैं दोस्तों, NIC में, ठीक है।
ऐसा भी हो सकता है कि इसको कनेक्ट करने के बाद, जैसे अपन जो देखते हैं ना टेलीफोन लाइन वगैरह अपने घर में आते हैं जब अपन मॉडम वगैरह को यूज करते हैं, ठीक है, तो वहां पर भी आप इस कनेक्टर को देख सकते हैं। चलिए इसी टाइप से नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आता है आपके पास हब एंड स्विच। तो बेसिकली ये दोस्तों क्या होता है, एक टाइप का ऐसा बॉक्स होता है जिसके अंदर यहाँ आपके पास ऐसे कुछ स्लॉट्स होते हैं। सपोज मैं मान के चलता हूं दोस्तों फोर अलग अलग स्लॉट्स है, तो इसका मतलब है कि मैं अपने इस यहाँ पर इस नेटवर्क में चार कंप्यूटर को दोस्तों आपस में कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक है। ये मेरे पास सपोज कि यहाँ पर ये फोर कंप्यूटर्स हैं, इसको इससे कनेक्ट कर दिया, इसको इससे, इसको इससे और इसको इससे। तो दोस्तों इन चार कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए मुझे यहाँ पर रिक्वायर्ड किसकी रही, एक पर्टिकुलर डिवाइस की जो इन सभी कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट कर सके। तो यहाँ पर कनेक्ट करने के लिए मेरे पास दो डिवाइसेस हो सकते हैं, एक होता है अपने पास में हब और एक आपके पास होता है स्विच। हब और स्विच वैसे एक जैसे ही होते हैं, बट उनकी वर्किंग में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। हब क्या करता है, हब के पास जो भी डेटा आता है दोस्तों वो एज इट इज डेटा उससे कनेक्टेड, जैसे सपोज इस कंप्यूटर का नाम था ए, इसका नाम है बी, इसका नाम है सी, इसका नाम है डी। सपोज दोस्तों कि यहाँ नेटवर्क के थ्रू या इंटरनेट के थ्रू या ए ने अगर कोई मैसेज सेंड किया है, वो मैसेज यहाँ आया है अगर इस हब के पास, तो हब क्या करेगा, इससे कनेक्टेड जितने भी आपके पास डिवाइसेस हैं सभी के पास डेटा भेज देगा। ये इसका एक ड्रॉबैक भी है। इसी की जगह अगर अपन बात करें तो अपने पास आता है स्विच। स्विच क्या करता है, ए अगर कोई मैसेज सी को भेजना चाहता है तो वो डायरेक्ट हब के हब क्या स्विच के पास भेजेगा और स्विच वापस उस डेटा को सी के पास भेज सकती है। अब बी के पास और डी के पास वो मैसेज नहीं आएगा अगर आप क्या यूज कर रहे हैं, स्विच को यूज कर रहे हैं। तो हब एंड स्विच जो है performs the following function, act as a central point, दोनों सेंट्रल पॉइंट है, बिल्कुल कनेक्शन का काम कर रहे हैं, कनेक्टिंग का काम कर रहे हैं, ठीक है। Act as a central point of connection for all the computers on a network. Every computer plug into the hub और स्विच, तो जितने भी कंप्यूटर हैं वो सारे इस हब या स्विच के साथ कनेक्ट होंगे। दूसरा है to arrange the port in such a way so that if a PC transmits data, the data is sent over the other computer through its network card. Basically the hub and switch is a box with the set of RJ45 port. जैसा मैं आपको अभी कह रहा था RJ45 आप इसमें भी कनेक्ट करेंगे और एक साइड में अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कर देंगे। Each computer on network is connected to the hub और स्विच वाया इथरनेट केबल। तो जैसे मैंने आपको अभी पिछली स्लाइड में बताया था दोस्तों, ये आपके पास जो केबल है एक आप अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कर देंगे और एक आप इस RJ45 को कनेक्ट कर देंगे अपने हब या फिर स्विच के साथ। तो आई थिंक आपको दोस्तों ये अच्छे से समझ में आया होगा।
इसी तरीके से अब अपन बात करें यहाँ पर वायरलेस नेटवर्किंग को लेकर के। वायरलेस नेटवर्किंग क्या होती है? वायरलेस नेटवर्किंग का मतलब क्या हो गया, जैसे अपन अभी बात कर रहे थे वायर कनेक्ट करेंगे। आप दोस्तों इस टाइम पर अगर ये मोबाइल में अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप अच्छे से समझ सकते हैं कि यहाँ आपने कोई भी वायर कनेक्ट नहीं किया है, बट फिर भी आप किसी नेटवर्क के साथ जुड़ चुके हैं। तो वायरलेस नेटवर्क का मतलब क्या हो गया, establish wireless networking we require the following components. क्या क्या चाहिए दोस्तों? आपको वायरलेस नेटवर्क कार्ड चाहिएगा, ठीक है। वायरलेस नेटवर्क कार्ड ये एक टाइप की चिप हो सकती है जो आपके मोबाइल में लगी होगी, जो आपके लैपटॉप में लगी होगी। आप चाहें तो अपने डेस्कटॉप पे भी इसको आप अटैच करवा सकते हैं और आप अपने नेटवर्क को क्रिएट कर सकते हैं वायरलेस में। तो हम लोग कह रहे हैं wireless network cards are used instead of the normal network card that are used in the wide network. Most laptop computers come with a inbuilt wireless network card. इसके अलावा वायरलेस नेटवर्क कार्ड के अलावा आपको रिक्वायर्ड रहती है यहां पर रेडियो सिग्नल्स की। रेडियो सिग्नल्स क्या होते हैं दोस्तों? बेसिकली कह सकते हैं कि अगर जैसे अपन एक ब्लूटूथ को डिस्कस करें तो ब्लूटूथ क्या हो गया, एक टाइप का आपके पास नेटवर्क है जो वायरलेस नेटवर्किंग फीचर आपको प्रोवाइड कराता है। जैसे कि हम लोग कह सकते हैं इंफ्रारेड है, तो इंफ्रारेड क्या हो गया, आप अपने रिमोट से टीवी को इंस्ट्रक्शंस देते हैं चैनल चेंज करने के लिए, तो वो भी तो एक टाइप का नेटवर्क है। तो यहाँ आपको जो है रेडियो सिग्नल्स जो है उसकी भी रिक्वायरमेंट रहती है। तो रेडियो सिग्नल्स क्या हो गया, radio signals are used for transferring data, therefore ethernet cable is not required. तो आप यहाँ पर जो डेटा है वो सेंड करते हैं रेडियो वेव्स के थ्रू, ठीक है, रेडियो वेव्स के थ्रू ट्रांसमिशन आपका होता है और यहाँ आपको फिर उसके लिए इथरनेट केबल की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है, ठीक है। इसी टाइप से नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके पास आता है एक्सेस पॉइंट और राउटर। तो दोस्तों आप लोग जानते होंगे आजकल आपके पास जो है वो वायरलेस नेटवर्किंग जो आपके पास हब और स्विचेस आपके पास अवेलेबल है, आप राउटर्स को यूज कर सकते हैं कनेक्शंस के लिए। इस टाइप का एक डिवाइस दोस्तों शायद आपके घर पे भी अवेलेबल होगा। ये आपके पास एक वाईफाई राउटर है, इसके थ्रू हम लोग जैसे मेरे घर पे जो है दोस्तों, मैं, मेरी वाइफ या मेरे फैमिली के दूसरे मेंबर्स जो हैं दोस्तों वो अपने मोबाइल को, अपने लैपटॉप को सब इसके साथ कनेक्ट कर सकते हैं वायरलेसली, ठीक है। तो एक तो वायर नहीं है और दूसरा आप एक से ज्यादा डिवाइसेस अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के बेस पर भी, जैसे मेरे पास आईफोन है तो मैं आईफोन को कनेक्ट कर सकता हूँ। घर पे दोस्तों मेरे पास लैपटॉप जो है उसमें विंडोज है तो मैं विंडोज को कनेक्ट कर सकता हूँ। कई बार क्या होता है, जैसे अपन जब आगे बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो आपके पास जो ये जैसे स्विच है, हब है, या फिर आपके पास राउटर है या रिपीटर है या गेटवे है, ठीक है, तो उनमें क्या होता है कि कहीं कुछ रेस्ट्रिक्शंस होती है। बट यहाँ पर आते आते राउटर के पास आप आते आते किसी भी टाइप के किसी भी टाइप के सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम किसी को भी आप यूज कर सकते हैं। तो देखिए एक्सेस पॉइंट और router are used in wireless networking instead of hub and switches. This have a wireless antenna, इसके पास एक वायरलेस एंटीना होता है which increases the communication range of the radio signals.
Access points can also be used to join a wired network. हो सकता है इसके पीछे कोई केबल लगी हो, तो ये हो सकता है वायर्ड के साथ हो, बट वो आगे सिग्नल वायरलेस भेजेगा। Access point can also be used to join a wired network, thus making the network is combination of wired as well as wireless network. तो ये जो है वो एक टाइप का कॉम्बिनेशन हो सकता है वायर्ड या वायरलेस का, ठीक है। जैसे आप लोग देख रहे होंगे आजकल जो जियो फाइबर है, ठीक है, या एयरटेल फाइबर है, तो ये जो आपको क्या दे रहे हैं, एक टाइप का राउटर दे रहे हैं। इस टाइप का राउटर है, वायर आपके घर तक आएगा। सपोज आपके पास में जो है वो फाइबर केबल है, ठीक है, तो फाइबर केबल के थ्रू डेटा आपके राउटर तक आएगा और फिर उसके बाद वो वायरलेस सिग्नल्स जो है वो ट्रांसमिट करेगा। इसी टाइप से नेक्स्ट अगर अपन देखेंगे तो कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं, कुछ बेसिक चीजें हैं जो आपको डिस्कस करनी है। अगर दोस्तों व्हेन टू यूजर्स, ठीक है, अगर दो लोग दोस्तों आपस में कन्वर्जन, उनका कन्वर्सेशन चल रहा है इंटरनेट के थ्रू, तो अपन इसको जनरली क्या बोलते हैं, कॉन्फ्रेंसिंग। आप कॉन्फ्रेंसिंग कर रहे हैं जब दो या दो से ज्यादा लोग, ठीक है, व्हेन टू यूजर्स जब इंटरनेट को यूज करते हुए बात करते हैं तो कॉन्फ्रेंसिंग हो सकता है, दो से ज्यादा भी कनेक्ट हो सकते हैं। इसी टाइप से दोस्तों अगर आप यहाँ पर इस कम्युनिकेशन में, इस कन्वर्सेशन में कोई लाइव वीडियो को अगर आप यूज कर रहे हैं, ठीक है, लाइव आप वीडियोस को यूज करते हुए कन्वर्सेशन कर रहे हैं, तो दोस्तों उसको क्या कहते हैं अपन, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। आप जानते हैं ये टर्म बहुत बेसिक्स है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ठीक है। जैसे आजकल आप व्हाट्सएप पे जब वीडियो कॉल करते हो, उसमें आप अपने फैमिली मेंबर्स के और भी लोगों को कनेक्ट करते हो, तो वो किसका एग्जाम्पल हो गया आपके पास, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। इसी टाइप से आपके पास एक नाम आता है जिसको कहते हैं अपन इंट्रानेट। देखिए इंटरनेट अलग है, इंट्रानेट अलग है। इंट्रानेट का मतलब क्या होता है, which refers to a computer network restricted to an organisation. एक ऑर्गेनाइजेशन का एक नेटवर्क बना हुआ है और वो बाहर के नेटवर्क को यूज नहीं कर रहा है, वो इंटरनेट को यूज नहीं कर रहा है, रेस्ट्रिक्टेड है, वो केवल अपने ही कंप्यूटर्स को यूज करते हुए अपना एक नेटवर्क बना चुका है। जैसे दोस्तों मैं कह सकता हूं मेरा जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके अंदर सपोज 20 कंप्यूटर्स हैं और ये 20 कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड है, एक टाइप का नेटवर्क है, लेकिन इंटरनेट नहीं है। तो ये आपके पास एक टाइप का एग्जाम्पल किसका हो गया, इंट्रानेट का। ऐसे ही आपके पास एक टर्म आती है extranet. Extranet refers to a computer network that allows controlled access to an information sources available on the internet. तो यहां पर आप अपने इंट्रानेट को वापस नेटवर्क के साथ कनेक्ट करेंगे तो ये आपके पास एक टाइप का एक्स्ट्रानेट बन जाता है। ऐसे दोस्तों आपके पास आता है Bluetooth. Bluetooth is a wireless technology used to interconnect mobile phones, computer, printer, इसी टाइप से कह सकते हैं using short range wireless connection.
तो आप जानते हैं दोस्तों आपके मोबाइल में, आपकी इवन की कार में अपन ब्लूटूथ कनेक्टिविटी करते हैं। मोबाइल में आप गाने बजाइए दोस्तों, आपकी कार में आपके पास ईयरफोन हो सकते हैं, हेडफोन हो सकते हैं, जो आपके पास ब्लूटूथ कनेक्टिविटी को आपको प्रोवाइड करवाते हैं। तो ब्लूटूथ भी एक टाइप का कह सकते हैं नेटवर्क का एक पार्ट है, ठीक है, एक टाइप का आपका नेटवर्क है। तो कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज अपन डिस्कस कर रहे थे। तो इस टाइप से दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में इतने ही कंटेंट को देखते हैं। इसके बाद कुछ और भी टॉपिक्स हैं जिसको मैं आपको बताने वाला हूं अपने अगले वीडियो में। तो इस तरीके से दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग इतना ही कंटेंट देखते हैं। आई थिंक दोस्तों आपके लिए ये वीडियो ऑलरेडी बहुत बड़ा हो चुका है, तो मैं इसको दो पार्ट में बनाने वाला हूं। आज हम लोग इतना ही देखते हैं। अगर दोस्तों कहीं कुछ इश्यूज हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आप चाहें तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। अगर आपने चैनल Subscribe नहीं किया है तो आप Subscribe कर सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.